ये मैंने आलू लिया है तक्रीवен 7-8 आलू है जिससे मैंने इस तरह से ग्रेट कर लिया है अच्छी तरह से चिल़ी गया था उसको पहरे चिल कर ग्रेट किया हुआ है अब इसे तीन से पांच बार दोंगी अच्छे पानी से तो ये मैं दिखा रहे हूँ मीडियुम साइस से आपको इसको ग्रेट करना है बहुत बारीक नहीं और बहुत मोटा भी नहीं तो इसको तब तक आपको धोना है जब तक कि ये पानी बिल्कुल वाइट न हो जाए यह मैं तीन चार बार पहले ही वॉश कर चुकी हुग और अब दिखारी हूं में जब वॉश करूंगी तो अभी भी ये पानी वाइट नहीं हुआ है अब लास्ट में मैं एक बार और इसे धो के आपको दिखाती हूँ तो यहाँ देखिए जब तक ये ट्रांस्पैरंट ना हो जाए इस तरह से साफ पानी ना दिखे तब तक आपको इसे साफ पानी से धोते ही रहना है तो ये बहुत ही मज़दार का नगेट्स बनेगा और बच्चे को तो पसंद आएगा ही आएगा बड़े भी बड़े पसंद सिखाएं तो बच्चों को तो हमें सा मना करते हैं कि आप बाहर की जीजे मत खाओ मत खाओ वो हमारी बात मान भी लेते हैं पर उनकी मन की भी तो बात हमें माननी चाहिए न तो चलिए उनके पसंद का ही कुछ ये रेस्पी बन रहा है जो उन्हें बहुत ही पसंद आएगा तो पानी निकाल लिया था और अब यहाँ पे नमक डालके मैं इसे 5 निट के लिए और रखूंगी और इसमें से फिर पानी और ज़्यादा निकलेगा तो उसे भी निकालना पड़ेगा मैं इसलिए इसका सारा पानी और स्टाश निकाल रही हूँ जब हम इसको फ्राइ करें तो ये काफी क्रंची बने इसलिए तो देखिए नमक डालने के बाद कितना पानी और निकल रहा है तो बस इतने ही है इसमें थोरा मेहनत इसके बाद तो ये पांच मिनिट में ही बन के त्यार होने वाली रेसिपी है बिल्कुल जंजट नहीं है बहुत ही इजी है तो इस तरह निचोर कर पानी आप निकालने सारा और अब हम इसमें कुछ इंगरेंट मिक्स करेंगे तो वह देख लेते हैं तो सबसे पहले मैं यहाँ पे इसे प्लेट में ऐसे फैला दिया है देखिए कितना ड्राइ हो चला है पहले ही पानी निकलने की वज़े से तो अब यहाँ पे एक स्पून जितना ही में कॉन फलार या अगर आपके पास राइस फलार है तो आप वो भी डाल सकते हैं उसके बाद यह मैंने पीजा हफ्स पीजा औरी गयानो डाल दीजिए जो भी है आपके पास हफ्स उसके बाद आप यहाँ पे चिली फ्लिक्स डाल दीजिए ब्लैक पेपर डाल दीजिए और यह चॉप क्या हुआ धनिया पत्ता है इसे भी डाल देंगे और ग्रेट क्या चीज भी आड़ करोंगी तो बचो का है तो बचो के पसंद के हिसाफ से ही बनेगा ना ये तो यहां पर ये डाइस किया हुआ चीज में यहां पर एड़ कर रही हूँ अच्छ से सब को mix कर लेना है और बहुत ही हलके हांटों से दबाते हुए आपको इस तरह से राउं राउं बना लेना देखिए कितने important coolest एजी से बन गया ना तो डीप फ्राइ करना है कितनी अच्छी तर से देखिए फ्राइ हो रहा है नगेट बिल्कुल नहीं खुले हैं तो जब यह हलका सब ऐसे रोस्ट हो जाएगा तभी आप इसे टर्न किजिएगा और हीट को बिल्कुल मीडियम रखेगा स्लो नहीं रखेगा नहीं हाई रखेगा तो बस देखिए देखते देखते आपके नगेट बन गए और आप इने तीशु मेपर पर रखेजे ताकि एक्स्ट्रा ओयल निकल जाए और उसके बाद आप इसे अपने मन पसंद सेजवान करारी करारी आ रही है तो बाहर से हाड और अंदर से देखिए कितना सॉब्ट है ये चीज के वज़े से काफी जूसी भी है ये अंदर से बहुत ही टेस्टी लगेगा बच्चे तो इसे एक मिनट में चटकर जाएंगे और आप भी नहीं चोड़ेंगे इसकी गारंटी मैं लेती हूँ तो रेश भी पसंद आई तो लाइक दे दीजेगा कमेंट में कीजेगा और मैं क्या वीडियो बनाऊ आपके लिए और सब्सक्राइब नहीं करते हो आप प्लिस सब्सक्राइब कर लीजिए मेरी वीडियो को अगर पसंद करते हो देखना तो